वेल्कम बेक टो माई चैनल मैं हूँ आपकी फ्रेंड वर्षा फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम B.A.N.T.E. एक्जाम के previous year के paper के बार में बात करेंगे. जो कि 2000 का है. छोले friends वीजियो को स्टाट करते है. इसके अंदर हम जीके के questions के बार में बात करेंगे कि 2015 का जो prenट entrance exam का paper हुआ था उसमें जीके में कौन-कौन सी questions पूछे गये थे. फर्स question है ornithology विज्ञान के अंदर किसका अध्यन किया जाता है शिक्षा सास्तर का प्राणी विज्ञान का पक्षियों का या फिर दंद विज्ञान का तो फ्रेंड्स और निथोलोजी के अंदर पक्षियों का अध्यन किया जाता है जब भी पक्षियों का अध्यन की बात आती है तो वहा of a use किया जाता है निकट दस्थी दोस्त के लिए जिसको eyesight मैं problem होती है जिसको near eyesight problem होती है उसके लिए myfya use किया जाता है वर्लड next है India house कहां इस्तित है इंडिया house कहा है लंदन में, न्यू यॉरक में, मूंब़ी में या कैलिफॉर्णिया में तो friends इंडिया हाउस लंदन में इस्तित है तो इसका आंसर 1 correct है नेक्स्ट है जापान की संसत का नाम क्या है तो फ्रेंड्स अगर हम जापान की संसत की बात करें तो उसका नाम है टाइट नेक्स्ट है भारत में पहली रेलगाड़ी किस गवर्नर जनरल के कारेकाल में चली थी वारेन हैस्टिंग्स, लॉर्ड हैस्टिंग्स, लॉर्ड डलहोजी या बिलेम बैंटिक तो फ्रेंड्स भारत में पहली रेलगाड़ी चली थी जो कि मुंबई थाने से चली थी वो थी लॉर्ड डलहौ जी के कारेकाल में नेक्स्ट है सबसे उची परमतमाला कौन सी है एंडीज, एवरेस्ट, हिमाले, आल्प, सियफे हिमाले तो फ्रेंड सबसे उची परमतमाला है एवरेस्ट जो कि हिमाले है नेक्स्ट है नेक्स्ट है किस मुगल बादशा ने हिंदू पर लगने वाले जजिया कर को समाप्थ कर दिया था अकवर ने, हुमायू ने, शाहजा ने या फिर जहागीन ने तो फ्रेंड्स जो जजिया कर था वो हिंदू पर लगाया जाता था और उसको अकुवर ने समाप्त कर दिया था तो इसका option A correct है नेक्स्ट है थियोसोफिकल सुसाइटी का जो परचार पिसार है भारत में किस ने किया था कर्णर अलकाट ने, एनी बेसेंच ने, राजवरामोन राह ने या फिर ब्लियम बैटिक ने तो फ्रेंड्स अगर हम भारत की बात करें कि भारत में थियोसोफिकल सुसाइटी का प्रचार पिसार किस ने किया था तो वो थी एनी बेसेंच तो इसका option B correct है नेक्स्ट है भारतिय लगई उद्ध्यो विकास बैंक यानि सिडवी का मुख्याले कहा है लखनव में है, मुंबई में है, बैंगलूर में है या फिर नई दिल्ली में है तो फ्रेंड्स सिडवी का जो मुख्याले है वो लखनव में है तो इसका option A correct है हम नेक्स्ट कोशन पे आते हैं भारत में अंतरास्टे महत्व का मुक्त व्यापार बंदरगा कौन सा है विशाखापटनम, कालीकट, कांडला या फिर गोवा तो फ्रेंड्स अगर हम अंतरास्टे महत्व की बात करें कि मुक्त व्यापार बंदरगा कौन सा है तो वो है कांडला जो की पहला मुक्त व्यापार बंदरगा है भारत का नेक्स्ट है दूद की शुद्धा की माप किस यंतर दौरा की जाती है लैक्टोमीटर, वैरोमीटर, टैकोमीटर या फिर हाइग्रोमीटर तो फ्रेंड्स जो दूद होता है उसमें शुदिता उसकी जाचने के लिए लैक्टोमीटर का यूज़ किया जाता है तो ओप्शन A यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर है नेक्स्ट है कौन सा ग्रह सबसे चमकदार है बुद्ध, शुक्र, प्लूटो या फिर मंगल तो फ्रेंड्स अगर हम किसी चमकदार ग्रह की बात करते हैं तो वो है शुक्र हमारा यहाँ पे ऑप्शन B करेक्ट है शुक्र ग्रह सबसे ज़्यादा चमकदार होता है नेक्स्ट है राज्यसवा का सवा पतीत्व कौन करता है रास्टपती, प्रधानमंत्री, उपरास्टपती या फिर स्पीकर तो फ्रेंड्स अगर हम राज्यसवा की बात करते हैं तो उसका सवा पतीत्व होता है उपरास्टपती नेक्स्ट है भारत के विवाजन के लिए 3 जून 1947 की योजना को क्या कहते हैं तो फ्रेंट जब भारत का विवाजन किया गया था तो 3 जून 1947 को एक योजना बनाई गई थी तो हमें बताना है कि उस योजना को क्या कहते हैं लौड माउंटेन योजना, काबिनेट मिशिन योजना, बैवेल योजना या फिर कृप्स योजना तो friends ये योजना बनाई थी Lord Mountain ने इसलिए इस योजना को Lord Mountain बेटेन योजना भी कहा जाता है नेक्स्ट है बिद्वा पुनर बिद्वा पर किसने जोड दिया था इश्वर्चन विध्या सागर ने, दयानन सरस्वतीव ने, कोपाल हरी देशमुक ने या फिर महत्मा गांदी ने तो फ्रेंड्स अगर हम विध्या पुनरविवा की बात करते हैं तो इस पर सबसेता जोड दिया था इश्वर्चन विध्या सागर ने इन्होंने खुद एक विध्वा इस तरी से शादी की थी जिसकी बाद इन्होंने जो भी कूपर था थी इसको हटाया था तो इसका जो राइट आंसर है वो है उप्शन ए ईश्वर्चन विध्या सागर नेक्स्ट है विक्तिगत सुतंतरता के लिए कि शब्द का प्रयोग किया जात सकता है मैडमस, हैबियस कारपट्स, कोवार्टो या सर्टियूरारी तो फ्रेंड्स यहाँ पर विक्तिगत सुतंतरता की बात करते हैं तो उसके लिए जो शब्द यूज किया जाता है वो है है तो यहाँ पर option B हमारा correct है next है calcium किसकी ब्रदी में सहायक है मासपेशी, हड़ी, नाडी तंत्र या फिर खून तो friends calcium जो हमारा सहायक होता है वो है हड़ी ये हड़ियों को मजबूत करता है और इसकी कमी से हमारी हड़ियां कमजोर हो जाते है तो option B हमारा यहाँ पर correct है next है अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है गोदाबरी, कृष्णा, तापती या फिर महा नदी तो friends अरब सागर में जो नदी गिरती है वो है तापती नदी और सबसे ज़्यादा जो जल जिस नदी का गिरता है अरब सागर में वो है सिंधुनती next है निम्न मैंसे किस उपस्तिती के कारण शरीर के भीतर रक्त नहीं जमता fibrin, hemoglobin, heparin या फिर thromoplastin तो friends अगर शरीर के अंदर हमारा heparin की कमी होगी तो इसके कारण, sorry heparin के अगर उपस्तिती होगी तो इसके कारण हमारे शरीर के भीतर जो है वो रक्त नहीं जमेगा तो option c यहाँ पर हमारा correct answer है next है तो friends मुहमब बिन तुगलक की बात करें तो उनका नाम ग्यासुतिन तुगलक भी था और इनकी मृत्यू के बाद दिल्ले का जो सुल्तान बना था वो था विरोश शाह तोगलक तो यहाँ पर option b हमारा correct है next है निम्न मैंसे कौन उदारवादी नेता नहीं है तो friends हमें बताना है कि कौन उदारवादी नहीं है तो options है गोपाल कृष्न गोखले मदन मोहन मालवी है दादा भाई नौरोजी या फिर बाल गंगादर तिल्लक तो friends अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि इनमेंसे कौन सा हमारा उदारवादी नेता नहीं है तो इसका जो right answer है वो है option d जो की है बाल गंगादर तिलक बाल गंगादर तिलक उतारवादी नेता नहीं है नेक्स्ट है भगवान बुद्ध ने अपना उपदेश धर्मचक प्रवर्तन कहां किया था वैशाली, बोध गया, लुंबिनी या सारनाथ तो friends जो महत्मा बुद्ध थे उन्होंने अपना जो उपदेश धर्मचक प्रवर्तन किया था वो किया था सारनाथ में तो option d हमारा correct है next है सेडसा की कब्र कहां पर इस्तित है आगरा में, लाहोर में, बदायू में या फिर सासा राम में तो friends सेडसा की जो कब्र है वो सासा राम में इस्तित है तो option d हमारा यहाँ पर correct है next है वैदिक यूग में ग्राम समू को क्या नाम दिया गया था ग्राम, जन, विस या फिर सभा तो friends वैदिक यूग में जो ग्राम समू हुआ करते थे उनको विस नाम दिया गया था तो यहाँ पर option C हमारा correct है next है निमलिकित मैसे किसके शाशनकाल के दोरान हैंसांग भारत की यात्रा पर आया था कनेश्क, हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त, मौरे या फिर समूंद्रगुप्त तो फ्रेंड्स हेंग सांग भारत आया था यात्रा पर तो वो आया था हर्षवर्धन के शाशनकाल में तो यहाँ पर option B हमारा correct है next है 1905 में गोपाल कृष्न गोखले दोरा इस्थापित प्रत्सिद समाज सेवी संस्था का क्या नाम था options हैं तत्व बोधिनी सभा, ब्रह्म सभा, ब्रह्म समाज, राम कृष्न मिशन या फिर सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी तो friends 1905 में गोपाल कृष्न गोखले ने जो समाज सेवी संस्था स्थापित की थी उसका नाम था सर्वेंट्स ओफ इंडिया सोसाइटी तो option D हमारा करेक्ट है नेक्स्ट है कॉंग्रेस के प्रतम महिला अध्यक्ष कौन बनी थी अनी बेसेंट, बिजलक्षमी पंडित, सरोजनी नाइडू या फिर अरोणा आसफ अली तो फ्रेंट्स जो कॉंग्रेस के प्रतम महिला अध्यक्ष बनी थी वो थी सरोजनी नाइडू, option C यहाँ पर हमारा करेक्ट है नेक्स्ट है, एलिसा परिक्षन ग्याद करने के लिए क्या ग्याद करने के लिए होता है एड्स, कालाजोर, कैंसर या फिर मदुमे तो फ्रेंट्स, HIV का पता लगाने के लिए एलिसा परिक्षन का यूज किया जाता है तो option A यहाँ पर हमारा करेक्ट है नेक्स्ट है, दिन और रात बनने का क्या कारण है प्रतवी का अपनी धुरी पर घूमना प्रतवी का सूरे के चार ओर चक्कर लगाना प्रतवी की सूरे से निकटता या फिर प्रतवी का दूसरे ग्रों से सम्वन तो फ्रेंट्स, अगर हम बात करें दिन और रात बनने के कारण तो यहाँ पर options A और V दोनों ही correct है तो इस तरह के questions में आपको full marks मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर options दोनों ही correct है प्रतवी का अपने धूरी पर घूमना भी यही एक यह भी कारण है दूसरा यह भी कारण है कि प्रतवी सूरे के चार ओर चक्कर लगाती है तो आप अपने according देख लीजेगा अगर हम previous paper की बात करें कि previous paper में कौन सा इसका right answer था तो इसमें जो right answer था वो था option B प्रतवी का सूरे के चार ओर चक्कर लगाना उन्होंने इसको correct माना था नेक्स्ट है रडार यंत्र किस काम में आता है जहाजों की चाल मापने के लिए जहाजों का भार मापने के लिए जहाजों का मार्क मापने के लिए या फिर जहाजों की गती, इस्तिती और दिशा मापने के लिए तो friend आपने देखा होगा जहाज पर रडार लगी होती है तो उस रडार का काम होता है जहाज की गती, इस्तिती और दिशा पता लगाना की वो किस दिशा में जा रहा है तो option D यहाँ पर हमारा correct है Next है, संसार का अधिक्तम कौफी उत्पादक देश है इथोपिया, शीलंका, भारत या फिर ब्राजील तो friends यहाँ पर हमें बताना है कि भारत का सबसे दिख्तम कौफी उत्पादक प्रदेश कौन सा है तो friends बो है यहाँ पर ब्राजील तो option D यहाँ पर हमारा correct है जो सबसे ज़्यादा कौफी उकती है भारत के अंदर, वो है हमारा ब्राजील next question पर आते है ग्रूप A रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रूप कर रक्त दिया जा सकता है केवल A ग्रूप, केवल AB ग्रूप, केवल O ग्रूप या फिर A तथा O ग्रूप तो friends अगर हम बात करें ग्रूप A को रक्त देने की तो यहाँ पर option D हमारा correct है क्योंकि जो ब्लड ग्रूप A है वो भी A को ब्लड दे सकता है और O तो हर किसी को ब्लड दे सकता है फिर चाहें वो A हो, B हो, AB हो या फिर O हो next है, रिजर बैंग की स्थापना कब हुई थी? सन 1932 में, सन 1934 में, सन 1935 में या फिर सन 1937 में तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें, रिजर बैंग की तो इसकी स्थापना हुई थी? 1st April 1935 को, तो option C यहाँ पर हमारा correct answer है next है, घासी राम कोतवाली पुस्तक के लेखक कौन है? सुनिल गावसकर, रभी शास्त्री, विजे तैंदुलकर या फिर बिमल मित्र तो फ्रेंड्स अगर हम घासी राम कोतवाली की बात करें, तो इसके जो लेखक हैं, वो है बिजे तैंदुलकर तो option C यहाँ पर हमारा correct answer है next question पर आते हैं, भारत के आर्थे विकास के मूल समस्याओं, मैसे निम्द मैसे कौन सा इकारक उत्तरता ही नहीं है? जन संक्या ब्रत्थी, निर्धनता, असमानता, बेरुजगारी, असिस्षा, या फिर मृत्यूदर कम होना तो बताए friends इसका क्या answer होगा, ऐसे क्या कारण है जिसके वजे से यहाँ पर जो भारत की आर्थे विकास की जो मूल समस्याओं, वो उत्पन हुई तो friends इसका जो राइट answer है, वो है option D, मृत्यूदर कम होना ये इस में से ऐसा कोई भी कारक उत्तरदाई नहीं है, क्योंकि जन संक्या ब्रत्थी direct effect करती है, विकास में निर्धनता, असमानता भी effect करती है और बेरोजगारी और असिक्षा भी effect करती है, क्योंकि असिक्षा होगी तो लोग आंगे इंप्रूव नहीं हो पाएंगे, और ज्यादा बिस्निस नहीं कर पाएंगे, किसी भी काम को वो उस धर्टंग से नहीं कर पाएंगे, कि उन्हें वहाँ पर profit earn हो नेक्स्ट है, प्रत्वीराज चोहान की जीवनी और कारेओं पर आधारित प्रत्वीराज रासो की रचना किसने की थी, अमीर खुसरो, मलूक दास, चंदबड़ दाई, या फिर शर्फुकदिन यजदी तो फ्रेंट्स अगर हम बात करें कि प्रत्वीराज चोहान की जीवनी पर बेस्ट है, तो उसकी रचना की थी, चंदबड़ दाईन है ये बहुती फेमस जीवनी है, फ्रेंट्स हर बार इस तरह का questions एक्जाम में पूछा जाता है नेक्स्ट है, किस सिख गुरु ने खालसा की स्थापना की थी? गुरु अरजुन देव, गुरु गुविन सिंग, गुरु तेग बहादूर या फिर इनमैसे कोई नहीं तो फ्रेंट जिर सिख गुरु ने खालसा की स्थापना की थी वो थे गुरु गोविन सिंग जी उन्होंने खालसा पंद की स्थापना की थी नेक्स्ट है अकवर और हेमू के बीच पानीपत का दुतिय यूद कब हुआ था 1550, 1556, 1559 या फिर 1560 में तो फ्रेंट अगर हम बात करें पानीपत के यूद की कि उसका दुतिय यूद कब हुआ था तो वो हुआ था 1556 में तो यहाँ पर ऑप्शन भी यहाँ पर करेक्ट है नेक्स्ट है सोतन्थ भारत का प्रतम गवर्नर जनरल कौन था? डॉक्टर राजेन प्रिसाद, सचिनानन सिनह, लूड बाउम माउंट बेटेन या फिर रशी राजकुपाल चारी तो फ्रेंड सोतन्थ भारत का जो प्रथम गवर्नर जर्नल बने थे वो थे लॉर्ड माउंट बेटे तो option C यहाँ पर हमारा correct answer है नेक्स्ट है दयानन्थ के बच्पन का क्या नाम था परिशंकर, मूल शंकर, परमानन्थ या फिर अमबा शंकर तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो दयानन्थ के बच्पन का नाम था वो था मूल शंकर तो option B यहाँ पर हमारा correct है नेक्स्ट है प्लासी का युद्ध कब हुआ था 1757 में, 1764 में, 1576 में या फिर 1761 में फ्रेंड्स प्लासी का जो युद्ध हुआ था, वो हुआ था 1757 इस्वी में नेक्स्ट है, अस्ट प्रधान का क्या अर्थ है options है, मंत्रियों की एक परिशत जो मराठा शाषक के सलाकार के रूप में कारे करती थी या फिर कुछ नेताओं दौरा बताएगा, अस्ट मार्ग, एक तरह का कर, या फिर उप्रोक्त में से कोई नहीं तो फ्रेंड्स अगर हम अस्ट प्रधान की बात करें, तो ये आठ मंत्रियों की एक परिशत थी जो की मराठा शाषक के यहां काम किया करती थी और ये उनके सलाकार के रूप में कारे करती थी तो ओप्शन अ यहां पर हमारा करेक्ट आंसर है नेक्स्ट है दिल्ली के सिंगासन पर बैटने वाले प्रथम और अंतिम मुसलिम महिला कौन थी रोशन आरा, जहां आरा, रजिया सुल्तान या फिर चान बीबी तो फ्रेंट्स दिल्ली के सिंगासन पर बैटने वाले जो प्रथम महिला थी और अंतिम महिला मी थी वो थी रजिया सुल्तान ओप्शन C यहां पर हमारा करेक्ट आंसर है नेक्स्ट है, बानवे शन्चोधन दौरा समिधान के किस अनुच्छेद में मौलिक का रुर्तव्यों को जोड़ा गया है 51A, 53A, 54A या फिर 55A तो इसका राइड आंसर है ओप्शन C, 54A नेक्स्ट है, कुरियन पुरुसकार दिया जाता है डेरी विग्यान में, टेशी विग्यान में, चिकतसे विग्यान में या फिर वैग्यानिक अनुसंधान में तो फुरुषकार दिया जाता है डेरी विग्यान में ये डॉक्टर कुरियन की याद में दिया जाता है डॉक्टर कुरियन डेरी विक्यान के जनक भी कही जाते हैं नेक्स्ट है रास्टगान जन्गर्ण मन की रचना किस ने की थी बंकिंग चन चतर जी ने, रविनाट टैगोर ने, आशुतोस चतर जी ने या फिर हरिद्र नाट टैगोर ने तो फ्रेंट्स रास्टगान की जन्गर्ण मन जो था, उसकी रचना की थी रविन्दर नाट टैगोर जी ने नेक्स्ट है, सर्वप्रथम सिक्कों के, चांदी के सिक्कों का प्रचलन किस साशक ने करवाया था समुंद्र गुप्त, चंद्र गुप्त, विक्रमा दित्ते, कुमार गुप्त, महेंद्र दित्ते या फिर इसकंद गुप्त तो फ्रेंट्स चांदी के सिक्कों का सवधम प्लचनन हुआ था, चंद्र गुप्त, विक्रमा दित्ते के शाशनकाल में तो option B यहाँ पे हमारा correct है next है नील नदी की देन किसे कहते हैं भारत को, मिश्र को, सुडान को या फिर जापान को तो friends नील नदी की कहा जाता है कि यह मिश्र की देन है तो option B यहाँ पे हमारा correct है next है भारत में गरीबी हटाव का नारा किस पंचवर्षय योजना के अंतरगत किया गया था पहली, दूसरी, चौथी या फिर पांचवे तो friends यह पंचवर्षय योजना का यहाँ पे भारत के अंदर किया गया था वो थी पांचवे पंचवर्षय योजना जिसके अंदर ये नारा दिया गया था कि गरीबी को हटाओ नेक्स्ट है 1930 में गांधी जी ने सत्यागरा किया था गांडी यात्रा क्योंकि नमक कानूर तोड़ने के लिए अंग्रेजों को भारत से निकालने के लिए एबा भी दोनों या उप्रक्त में से कोई नहीं तो फ्रेंड्स 1923 में गांधी जी ने सत्यागरा किया और वहाँ पे डांडी यात्रा भी शुरू की थी 1930 में तो ये किया गया था नमक कानूर को तोड़ने के लिए क्योंकि अंग्रेज लोग नमक पे टैक्स लगाते थे और बहुत भारी करोस पे लिया करते थे तो इस कानूर को तोड़ने के लिए गांधी जी ने डांडी यात्रा की तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज की वीडियो I hope आपको इन questions से बहुत help मिली होगी और ये था हमारा 2015 का हम कोशिश करेंगे 2015 का सभी sections के जो previous paper है उसको upload करते हैं साथी साथ इसके बाद हम 2016, 17 ऐनि 2018 के paper को भी discuss करेंगे तो चले फ्रेंड्स वीडियो को यही पर हम finish करते हैं नेक्स वीडियो में हम फिर मिलते हैं और विच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई